हाई गाईज मेरा नाम जाने से पहले आप लोग यह जान लो कि मैं आप एम्स दिल्ली में बिना कोचिंग के सब्सक्राइब लोग भी बोलते हैं कि अगर तुमको अच्छा रैंक चाहिए तो तुमको कोचिंग कासे लगाने पड़ते हैं अगर तुम्हारी सेल्फ स्टरडी इतने अच्छी है। तुम बिना कोचिंग के भी सेलेक्ट हो सकते हो। मेरा नाम है ओम सुर्वसे और मेरा एमस में राइंग था नीट में 82 जिपन्हें 69 और मैं जो कुछ ब्यक्त बिना कोचिंग के एग वो लाइस में मेरे 3 मेन strategies थे सब्से पहला होता है कि तुम्हारा यह था कि मैं बच्पन से काफी competitive spirit वाला था कि अगर कोई मेरे से सामने जा रहा है या फिर कोई कुछ कर पा रहा है तो मैं हमें से सुच था था कि मैं क्यों नहीं कर सकता तो जैसे ही मैं 11-12 में आया तो actually मैं coaching classes में नहीं था मेरा school जाता था ऐसा नहीं बोल रहा है कि तुम हर किसी से compare करते रहो बट तुम at least खुच से compare करो कि तुम जहां पर उससे better करो अगली बार तो मैं अपने को मतला motivate करता था कि जादा पढ़ जादा पढ़ जादा पढ़ और फिर इस चीज ने मेरे को दो साल तक continue रखा पढ़ने के लिए तो ग अगर तुम को doubt आ रहा है तो तुम directly अगर rediment material ले रहे हो तो इसे तुम्हारे brain को कुछ activate नहीं हो रहा तो मैं brain मतलब कुछ काम नहीं करता इसमें तो तुमको याद नहीं रहेगा on the long turn पे तो basically मैं क्या करता था जैसे मैं को doubt आता था तो मैं teacher से पूछने से पहले खुद अपने मतलब books पढ़के solve करने कोशिश करता था मैं एक book पढ़ता था अगर पो समझ में नहीं आ रहे तो मैं दूसरी पढ़ता था फिर तीसरी ऐसा बट मैं खुद solve करका नेकोशिश करता था फिर अगर तुम ऐसे solve करते हैं तुमको याद रहता है कि तुमने यहाँ गल्ती की थी और यह गल्ती की थी और फिर क्या होता है कि कभी-कभी हम जादा पढ़ लेते हैं जादा बुक्स रेफर करते हैं फिर भी अपने को समझ में नहीं आता कि ऐसा क्यों हो है तो ऐसे टाइम पर फाइनली तुम टीचर के पास जा सकते हो सो वही मैं बोलना चाहूंगा कि तुम डायरेक्ट लिए टीचर के पास मत जाओ डाउट सौल करने के लिए खुद से ट्राय करो कुछ और एक बात यह है कि गाईज अगर तुमको पढ़ना है तो कोई भी सब्जेक की तुम कोई एक बुक लेकर उस पर स्टिक अप मत हो जाओ NCIT तो तुमको चलो पढ़नी पढ़ेगी वो तो फिक्स है कि तुमको रट ना पढ़ेगा दिखा जाए तो बागी जो बुक्स होते हैं सप्लिमेंटरी तुम एक बुक पूरा कंपलीट करोंगा ऐसे मत पढ़ो उसके पीछे तुमको जिस कंसेप में प्रॉबलम आ रहा है बस उस कंसेप के लिए वो बुक रेफर करो इस तरह से तुम्हार टाइम भी बच रहा है और तुम्हार जो अब्जेक्टी तो हो भी कंपलीट हो रहा है जो समझ में आता है वो बस NCIT से पढ़के समझ सकते हो जो नहीं आ रहा उसके लिए को यौर बुक रेफर करो तो फिर स्टार्ट कर रहे हो तो फिर उसकी कोई ज़रुवत नहीं है तो तुम कोई बुक सॉल्व करने को लो जैसे फिजिक्स के लिए मैंने मौडन फिजिक्स की A to Z ली थी और डाउट पढ़ते है यह सी वर्मा पढ़ लेता था और मैं कभी-कभी हाईयर कोशन के लिए चैतन्या तुम जितने बार पढ़ोगे उतना है सही है तुम क्वेश्चन सॉल्व करें कुछ फाइदा नहीं कि बाहर से होते हो और बाहर के मतलब कहां से भीडाल सकते हो तो नसे पढ़ो बेसिकली वही करो तो तो तीसरा पॉइंट जो कि सबसे इंपोर्टन पॉइंट है वह जिन में को लगता था कि यार कलका रह गया कलका पढ़ते है फिर इस बात में मेरे आज कभी जाता था तो यसे दो तीन दिन बार फिर आसा होता है कि तुम मतलब पीछे पढ़ जाते हो पूरा ऐसा लगता है कि तुमारा मन ही नहीं करता पढ़ने का तुम लगता है कि पीछ लेव भी चल रही होती है, काफी लोगों से emotional attachments होती है और काफी relations break होते हैं और हो hurt करता है Like 10th में मुझे एक लड़की पसंद थी और मेरा कुछ ऐसा हो गया, हम दोनों के relations break up हो गया और उसके बाद फिर थोड़ा सा depressed सा था तो मैं पढ़ाई पर कुछ खास ध्यान नहीं दे पाए था इसे थोड़ा सा back log हो गया था मेरा फिर जरूरी यह होता है कि तुम इस back log से इस feedback loop से बाहर कैसे निकलते हो तो ऐसे टाम पर मैं क्या गया था कि पढ़ाई मेरी पीछे रह गई है तो इस तरह तुम प्रेजेंट का जो है उसको इंजा कर सकते हो इसे प्रेजेंट में तुम को सिखाया गया है वो तुम पढ़ोगे वो तुम रिसेंट मेमरी में होता है तो तुम को जादा याद रहेगा फिर ऐसे फिर मैंने नया साइकल स्टार्ट कर दिया कि आज जो से कह रहे हो फिर से पढ़ना है पीछे का मैं छोड़ दिया और फिर बीच में शुट्टी आते रहते दो तीनी के जब शुट्टी आते और टाइम पर पीछे का पढ़ लिए इस तरह से तुम यह एक स्टाइ बोला था हो तो लॉंग टर्म रण के लिए तो अभी बस 70-80 डेज बाकि एक्जाम के लिए तो अभी तुमारा मेंटालिटी थोड़ा सा ऐसा हो चाहिए कि सबसे पहले तुम तुम तुमारा पूरा जो सिलाबस है और कम्प्लीट कर लो किया का मोस्ति सब लोग का हो जाता ह आप तक इतना बड़ा वास सिला है उसको रिकलड करने पूशिश करो ऊसे क्या वाज़ता है थो ठोड़ा कम्प्रेस करो याद करो मन में तुमारे याद रहे रहे रमिशा हो और दूसरा होता हुआ है कि तुम पेपर पूरा तीन घंटा बैट के सब्सेठी कर रहे हो ऐसा स्ट्राटिजी तुमको आज़ाती है बैसिकली तुम एक पेपर जब ले रहे हो तो पूरा वह 180 वाला पेपर नीट का और एम्स का 200 वाला क्वेश्चन अब बची तो नहीं सो नीट वाला ही 180 वाला क्वेश्चन ज़े होता है वो पूरा पेपर एक बार में सॉल करो इसके लिए एक तो तुम मतलब अब देख लो जो भी अच्छे तुमको पेपर मिल रहे हैं लाइक कुछ इंस्टिटुशन खुद के पेपर बनाते हैं तुम वह कर सकते हो और फिर अलगला बुक्स में होता है जैसे हमारे एक लिंक में भी एक बुक दी हुई है तो तुम उस करना है उस ट्रीक्स बनाओ याद करने के लिए निमोनिक्स वगेरा अब यह तुमको तुम्हारे जो टीचर्स होंगे फिर गाइडर्स होगे वह तुमको ज्यादा बेटर समझा सकते हैं यह एक बात सो आगेस मैंने मेरे स्ट्राइटीजी काफी अच्छे से आपको बता द कर दो गाइडinkling मेरे संब बता कि टैंकरे बता हैं तुमको जोुमको जो झाती है कि एुम कि ए अ हुआति के दागे सो एस्ट बता बता है बता दिदा करेका सकते हैं कि अ Vernuna कर दो ए्मको बता है